हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं इस वर्ड के बारे में जो अभी इस टाइम स्क्रीन पे शो हो रही है, आर ए एम RAM, जिसका पूरा नाम होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो हमारे कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरी होती है। ओके, तो देखिए RAM जो होती है ये टू टाइप की होती है, यस RAM और डी RAM, स्टैटिक और डायनेमिक। इसके बहुत सारे टाइप हैं। सबसे पहले आया था एस डी RAM 1988 में। उसके बाद इसके बहुत सारे वर्जन आए, जैसे D D R, D D R one, two, D D R three, D D R four और इस टाइम लेटेस्ट है डी डी आर फाइव। तो अगर आपके सामने फिजिकल RAM मिल जाए तो कैसे पहचानेंगे? हमारे पास कुछ फिजिकल RAM है, दिखाते हैं आप लोगों को। ये रहा RAM हमारे पास, जैसे मैं ये RAM, ये लैपटॉप का RAM है, तो यहाँ पे आपको कहीं नहीं मिलेगा कि डी डी आर वन का है कि टू का है। दिख रहा है आपको? इस पर भी नहीं लिखा होगा, इसके बैक एंड में भी नहीं लिखा होगा, बैक में। तो इसे हम कैसे पहचानेंगे कि डी डी आर कौन सा है? तो आपको सिंपल क्या करना है कि आपको यहाँ पे जाना है, जैसे वन जी बी लिखा है, one G B R one R X sixteen P C three, जहाँ पे पी सी थ्री लिखा है ना, पी सी थ्री, इसका मतलब है कि ये डी डी आर थ्री का RAM है। ये हमारे लैपटॉप की है। और आते हैं हम पी सी, पी सी RAM पे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कहीं लिखा है ये पी सी थ्री एल, ये रहा RAM, यानी कि डी डी आर थ्री का है ये RAM. और ऐसे बहुत इस तरह से हम अपने RAM को बहुत सी आसानी से हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारे पास कौन RAM है इस टाइम पे। जैसे मैं चलता हूँ, इसको देखते हैं कौन सा RAM है। डी डी आर थ्री यहाँ पर लिखा हुआ है, खुद यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे तो लिखा अच्छी, ये तो आइडेंटिफाई हो गया। यहाँ पे तो कुछ शो नहीं हो रहा है भाई। ये डी डी आर थ्री का RAM है। बहुत ही आसानी से हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं, या नहीं तो ये जो पिन है ना, इस पिन से भी हम लोग पहचान सकते हैं कि हमारा जो सिस्टम है, सॉरी जो RAM है, डी डी आर कौन सा है। और ये क्या है, ये आपका लैपटॉप का वायरलेस कार्ड है, जिसको लैन कार्ड भी बोलते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। ये हमारा सीपीयू है, सीपीयू प्रोसेसर। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.